नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। इस एक वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाएँगे देश दुनिया की हर एक बड़ी खबर। इन खबरों को जानने के लिए बस आप साथ में बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए जिससे कि मुख्य समाचार आप लोगों से छूटे नहीं, हर जानकारी सही सही आप सभी तक पहुंचे। जी हाँ, बिग ब्रेकिंग न्यूज सामने निकल के आ रही है। राहुल गांधी ने फिर से साधा है प्रधानमंत्री पर निशाना, क्या कुछ कहा है, वीडियो किया है जारी, आगे जानते हैं अपडेट। वहीं दूसरी तरफ बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है इलेक्ट्रॉनिक मशीन को लेके। जी हाँ, गुजरात बूथ में घुस के फर्जी मतदान का मामला, गुजरात से आ रही है लेटेस्ट अपडेट। वहीं अगर आप भी मानते हैं इस बार का आम चुनाव इंडिया गठबंधन जीतेगा तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा जय हिंद जय भारत। तृतीय चरण के मतदान के बाद बीजेपी समझ गई है इस बार सत्ता से विदाई तय है, इसीलिए आप प्रधानमंत्री अपने मित्रों को भी घेरने का मौका नहीं छोड़ रहे हैं। जी हाँ, अडानी अंबानी का पहली बार भरे मंच से नाम लिया प्रधानमंत्री ने और आरोप लगाया कि टेंपो भर भर के काला धन बोरों में भर भर के यहाँ पे कांग्रेस को पहुंचाया जा रहा है, इसीलिए कांग्रेस नेता अब यहाँ पे अडानी अंबानी का नाम नहीं ले रहे। वहीं अब राहुल गांधी ने भी एक वीडियो जारी करते हुए पलटवार किया है। जी हाँ, pm modi के बयान पे राहुल गांधी ने पलटवार करते हुए कहा, क्या मोदी जी को अंबानी अडानी ने टेंपो में भर के काला धन दिया है? इस बारे में उन्हें बहुत जानकारी है। जी हाँ, इस पूरे मामले पर राहुल गांधी ने लगातार घेरा, कहा कि ईडी सीबीआई आईटी आपकी है, जांच क्यों नहीं करवाते हैं, जांच करवा लीजिए, सच सामने आ जाएगा। राहुल गांधी का ये बयान सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। यहाँ पे आपको बताते चलें, में राहुल गांधी कह रहे हैं, आज तक बंद कमरों में अडानी अंबानी का नाम लेते थे मोदी जी, आज खुलकर उनका नाम ले रहे हैं। आपको यह कैसे पता कि यह लोग काला पैसा टेम्पो में बांटते हैं? व्यक्तिगत अनुभव है क्या? जल्द से जल्द ईडी सीबीआई भेजिए वहां, घबराइए मत। ये राहुल गांधी ने तंज कसा है, घेरा है प्रधानमंत्री को, किया है जबरदस्त पलटवार। वहीं अगर आप लोग भी राहुल गांधी की बातों से सहमत हैं, समर्थन में हैं, तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। इस बार बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है राजस्थान से। जी हां, वसुंधरा राजे होंगी राजस्थान की अगली मुख्यमंत्री, सूत्रों ने दी है बड़ी जानकारी। 4 जून के बाद कमाल देखने को मिलेगा। बीजेपी के केंद्र से सत्ता हटते ही बीजेपी शासित राज्यों में हड़कंप मचना तय है। राजस्थान से भजन लाल का सीएम पद से हटना लगभग तय हो गया है, सूत्रों ने बड़ी जानकारी दी है। बीजेपी में अंदरूनी बगावत भी तेज होती जा रही है। ये ताजा अपडेट आ रही है। 4 जून के बाद बहुत से बीजेपी शासित राज्यों में खलबली मच जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं, ये ताजा अपडेट है। अगर आप भी कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन के साथ हैं और लाइक नहीं किया है वीडियो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। गुजरात से अपडेट आ रही है। गुजरात में बीजेपी के नेता ने की बूथ कैप्चरिंग, सोशल मीडिया पर लाइव वीडियो चलाया, लाइव स्ट्रीमिंग की, एफआईआर होते ही वीडियो डिलीट किया। जी हाँ, गुजरात में बीजेपी के नेता ने बूथ में घुसकर किया फर्जी मतदान, बोला ईवीएम मेरे बाप की है। जी हां, आपको बताते चले, मोदी के गुजरात में नेताओं ने अपने मोबाइल फोन से रिकॉर्ड कर बूथ कैप्चरिंग का वीडियो जारी किया, लाइव किया और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक मशीन से छेड़छाड़ की और चुनाव आयोग यहाँ पे सोया हुआ है। यहाँ पे सोशल मीडिया यूजर्स तो मांग कर रहे हैं कि मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ अनुच्छेद 142 का इस्तेमाल कर चुनावी कमान अपने हाथ में क्यों नहीं ले रहे हैं। निष्पक्ष चुनाव ये चुनाव आयोग नहीं करवा पा रहा है। यहाँ पे ये ताजा वीडियो जो है वह गुजरात से निकल के आया है। आपको बताते चलें, तृतीय चरण के मतदान में गुजरात की सभी 26 सीटों पे वोटिंग हुई थी। इस दौरान बीजेपी के नेता ने ये यहाँ पे हरकत की है, इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पे वायरल है। ताजा लेटेस्ट अपडेट आ रही है कर्नाटक से। जेपी नड्डा की मुश्किलें बढ़ी हैं। बीजेपी के विवादित वीडियो जिसे अभी हाल ही में चुनाव आयोग के आदेश के बाद ट्विटर यानी एक्स से हटाया गया, उस पर अब विवाद और भी बढ़ गया है। विवादित वीडियो पर कर्नाटक पुलिस ने जेपी नड्डा को तलब कर लिया है। कर्नाटक पुलिस ने आपत्तिजनक एनिमेटेड वीडियो मामले में नड्डा को तलब किया है। उनके साथ ही IT cell प्रमुख अमित मालवीय को भी पूछताछ के लिए बुलाया गया है। कर्नाटक पुलिस की यह कार्रवाई कर्नाटक बीजेपी द्वारा जारी आपत्तिजनक वीडियो पोस्ट करने को लेकर की जा रही है। एनिमेटेड वीडियो में मुस्लिम समुदाय के लिए आरक्षण पर जारी विवाद को मुद्दा बनाया गया, लेकिन वीडियो मुस्लिम समुदाय और कांग्रेस को आपत्तिजनक रूप से पेश करता था। इसके खिलाफ शिकायत की गई, जिसके बाद यहाँ पे एफआईआर भी दर्ज कराई गई। नड्डा और यहाँ पे अमित मालवीय की मुश्किलें बढ़ी हैं। देख सकते हैं नफरत फैलाने के लिए बीजेपी नेता किस प्रकार आगे रहते हैं। अब यहाँ पे कर्नाटक पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। यहाँ दोस्तों, अरविंद केजरीवाल की याचिका पर बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है सुप्रीम कोर्ट से। अरविंद केजरीवाल की अंतरिम जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी, लेकिन बेंच आदेश जारी नहीं किया था, उठ गई थी। वहीं अब शुक्रवार को आदेश जारी कर सकती है सुप्रीम कोर्ट की बेंच। मामले की सुनवाई कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस संजीव खन्ना ने ईडी की ओर से पेश एएसजी एसबी राजू से कहा, हम केजरीवाल को अंतरिम जमानत देने के मुद्दे पर शुक्रवार को फैसला सुना सकते हैं। एसबी राजू को ये यहाँ पे बात कही है पीठ ने। आपको बताते चाहें, चुनाव के चलते अरविंद केजरीवाल को जमानत मिल जाएगी, यह संभव माना जा रहा है। अरविंद केजरीवाल आकर बाहर चुनाव प्रचार करते जल्द ही दिखेंगे। इसी के साथ अगली अपडेट की ओर बढ़ते हैं। रायबरेली से आ रही है big breaking news. Amethi Raebareli seat को लेकर प्रियंका गांधी यहाँ पे लगातार चुनाव प्रचार कर रही हैं। अमेठी में डटी हैं प्रियंका गांधी, वहीं रायबरेली की जनता से भी जनसंपर्क कर रही हैं, संवाद कर रही हैं। रायबरेली की जनता ने कांग्रेस को रिकॉर्ड वोटों से जीत दिलाने की ठान ली है, न्याय की जीत होगी, कहना है प्रियंका गांधी का।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने जनसंपर्क कार्यक्रम में रायबरेली की आम जनता से संवाद किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि रायबरेली की जनता ने कांग्रेस को भारी मतों से जीत दिलाने की ठान ली है और न्याय की जीत होगी। आप सभी को बताते चलें, प्रियंका गांधी अमेठी की ज़िम्मेदारी भी संभाल रही हैं। प्रियंका गांधी ने रायबरेली में कहा कि आज देश में महँगाई और बेरोजगारी दो सबसे बड़ी समस्याएँ हैं। मोदी जी के राज में इतनी महँगाई है कि मेहनत कर कमाई होने पर भी जरूरतें पूरी नहीं होती। सरकार ने आपकी मदद करने के बजाय आपको पाँच किलो राशन पकड़ा दिया। खेती में भी कमाई नहीं हो पा रही क्योंकि हर चीज़ में जीएसटी देनी पड़ रही है। प्रियंका गांधी ने यहाँ पे मोदी सरकार को भी घेरा है। दूसरी तरफ़ भरी रैली में अडानी अंबानी का नाम लेने पर अब प्रधानमंत्री घिरते जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी लगातार हमलावर है। एक तरफ़ राहुल गांधी वीडियो जारी करके लगातार घेरने में लगे तो अब कांग्रेस नेता श्रीनिवास बीबी ने भी यहाँ पे ट्वीट किया, लिखा, मोदी जी ने बड़ा खुलासा किया है कि अडानी अंबानी के पास काले धन के बोरे भरे हुए पैसे हैं। जी हाँ, श्रीनिवास बीबी ने घेरा। वहीं आपको बताते चले, पवन खेड़ा बोले हैं कि अब तक राहुल गांधी 103 बार अडानी और 30 बार अंबानी का नाम ले चुके हैं। प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं कि अब कांग्रेस पार्टी अडानी अंबानी का नाम नहीं ले रही है। जी हाँ, वहीं फ़िल्म मेकर विनोद कापड़ी ने कहा कि अगर राहुल गांधी ने अडानी अंबानी से टेंपो भर के काला धन मंगवाया है तो आपकी ईडी, सीबीआई, IT कहाँ है? उन्हें आगे लाइए, जाँच करवाइए। इसी के साथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का भी बयान आ चुका है। मल्लिकार्जुन खड़गे बोले, वक्त बदल रहा है, अब दोस्त दोस्त न रहा। तीन चरणों के चुनाव पूरे हो जाने के बाद आज मोदी जी अपने मित्रों पर ही हमलावर हो गए। इससे पता चल रहा है मोदी जी की कुर्सी डगमगा रही है। यही परिणाम के असली रुझान है। देख सकते हैं अब अपने मित्रों को ही निशाने पे ले रहे प्रधानमंत्री। ये कहना है मल्लिकार्जुन खड़गे का। यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से कांग्रेस पार्टी बीजेपी पर हमलावर है। बीजेपी की मदद करने में कोई कमी नहीं छोड़ रही, अपने उम्मीदवार तक बदल रही है, कमज़ोर उम्मीदवारों को मैदान में उतार रही है, जिससे कि सीधे सीधे बीजेपी को फ़ायदा हो सके। और आपको बताते चले, हाल ही में मायावती के भतीजे आकाश आनंद जब यहाँ पे बीजेपी पे हमलावर हुए तो उन पे भी गाज गिर गई। बीजेपी पर हमलावर रहे आकाश अब मायावती के उत्तराधिकारी नहीं और यहाँ पे नेशनल कोऑर्डिनेटर का पद भी गया। हाल ही में आकाश आनंद लगातार बीजेपी पर रैलियों में हमलावर थे, बीएसपी के लिए रैलियाँ कर रहे थे। अब वहाँ पर मायावती ने अपना फैसला बदल दिया, उन्हें उत्तराधिकारी नहीं बनाया और यहाँ पे इसके अलावा उनका नेशनल कोऑर्डिनेटर पद भी वापस ले लिया गया। किस प्रकार से बीजेपी की बी टीम के रूप में यहाँ पे बीएसपी काम कर रही है, देख सकते हैं आप सभी लोग। अगर आप भी इंडिया गठबंधन के साथ हैं तो एक लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ भी। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।